बागेश्वर के कपकोट तहसील के बस्ती गांव में फूड प्वाइजनिंग के शिकार हुए ग्रामीणों का हाल जानने के लिए जिला अधिकारी पहुंचे। इस दौरान जिला अधिकारी ने ग्रामीणों के साथ बातचीत की और पीड़ितों को हर संभव मदद का आश्वासन दिया। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले बास्ती गांव में शादी समारोह में खाना खाने के बाद दर्जनों लोग फूड प्वाइजनिंग के शिकार हुए थे, जिनको इलाज के लिए कपकोट के सामुदायिक केंद्र में भर्ती कराया गया था।
डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल का रात में भी निरीक्षण किया था और फिर कांडा बेरीनाग हॉस्पिटल का निरीक्षण करते हुए मैं प्रभावित गांव में भी गई थी। तो अभी तक जो कल की स्थिति थी वो काफ़ी स्थिति हमारी ठीक थी और जो मरीज़ जो थे सामान्य थोड़ा उपचार के बाद तो उनको डिस्चार्ज भी किया गया था। टोटल हमारे जो अभी अस्पताल में एडमिट है विभिन्न अस्पतालों में वो एक सौ इक्यावन है और जो अभी तक डिस्चार्ज हो गए हैं वो सौ एक सौ दस के करीब हैं।
वहीं स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार अब तक बास्ती और गडेरा सहित आसपास के करीब 250 से ज्यादा फूड प्वाइजनिंग के शिकार हो चुके हैं। अब तक करीब 102 मरीजों को विभिन्न अस्पतालों से घर के लिए डिस्चार्ज कर दिया गया है और डॉक्टरों की स्पेशल टीमें घर जाकर मरीजों का रूटीन चेकअप कर रही हैं। साथ ही जिला प्रशासन लगातार मॉनिटरिंग कर रहा है। पंजाब केसरी टीवी के लिए बागेश्वर से जगदीश उपाध्याय की रिपोर्ट।